Friends, welcome back to my channel. आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हैं कक्षा छः के स्टूडेंट तो आप लोगों के samajik vigyan का प्रश्न मैं लेकर के आ चुका हूँ। यह है सेट टू, इससे पहले मैं सेट ए अपलोड कर चुका हूँ। ये है ओरिजिनल प्रश्न पत्र, यहीं से आप लोग का सारा प्रश्न पूछे जाएंगे और यही प्रश्न आप लोग के परीक्षा में भी आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम लोग वीडियो और देखना शुरू करेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस बाकी रह गए हैं। जैसा कि आप लोगों ने पिछले वीडियो में देखा होगा कि मैंने तीन नंबर क्वेश्चन तक बता दिया था, इसमें मैं चार नंबर और पाँच नंबर जो इसमें क्वेश्चन बचे हुए हैं वो बताऊंगा। इसके बाद एक फाइनल सेट आने वाला है और उसको भी आप लोग देख लेंगे, तभी जाकर के आप लोग का एग्जाम क्लियर हो पाएगा। तो अगर आपने से, सेट वन आपने नहीं देखा है तो सेट वन देखने के लिए आप इसके डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, वहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा पूरा का पूरा। अगला यहाँ पे इसका देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है, निम्न में से किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर दीजिए। सिर्फ चार का आंसर देना है। हमने यहाँ पे आ, इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए थे लगभग छः है, तो सबका आंसर मैंने कर दिया है। बस पर चढ़ते वक्त क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, तो बस पर पूरी तरह से, बस जब पूरी तरह से रुका हुआ हो तभी उस पर चढ़ना या उतरना चाहिए। ये हो गया आपका। दूसरा हम लोग देखेंगे तो देशांतर रेखा किसे कहते हैं, तो देशांतर किसी स्थान की स्थिति को प्रधान यमयोत्तर के पूर्व एवं पश्चिम में स्थित होता है, उसको देशांतर रेखा कहते हैं। अगला है मुद्रा विनिमय प्रणाली क्या है, तो मुद्रा द्वारा वस्तु की खरीद बिक्री को मुद्रा विनिमय प्रणाली कहते हैं। अगला है ऐतिहासिक महत्व के दो इमारतों के बारे में दो दो वाक्य लिखिए, तो ताजमहल, लाल किला दोनों ही इमारत बहुत ही ऐतिहासिक है, क्योंकि जगह कम है यहाँ पे और लिखना था इसीलिए हम लोग यहाँ पे छोटा जैसा लिख दिए हैं। आपके गांव में किन किन प्रमुख फसलों की खेती होती है, तो जो भी आपकी फसल की खेती होगी यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद सौरमंडल में कितने ग्रह हैं, तो सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। इसमें प्लूटन, प्लूटो पहले हुआ करता था लेकिन अब उसको हटा दिया गया है। अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, तो बिहार का नक्शा बनाकर अपने जिला को दर्शाइए। और दूसरा है यातायात संकेत लाल, हरी तथा पीली बत्तियों का मतलब समझाइए। तो हम लोग यहाँ पे सेकेंड नंबर का आंसर करेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लाल बत्ती का यहाँ पे लिखा है सड़क पर यदि लाल बत्ती जले तब हमें सड़क पर अपनी गाड़ी को रोक लेना चाहिए। अगर आप गाड़ी से चल रहे हैं तो गाड़ी को, अगर साइकिल से चल रहे हैं साइकिल, पैदल चल रहे हैं तो रुक जाना है। उसके बाद पीली बत्ती जल रहा है तो फिर हम लोग मान के चलेंगे कि अब तैयारी कर लेंगे कि हाँ अब जो है आ, खुलने वाली है गाड़ी। तीसरा है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हरी बत्ती, जब हरी बत्ती जले तब हमें गाड़ी से चल देना चाहिए। तो यहाँ पे आप लोग का ये वीडियो समाप्त होता है। इसका फाइनल सेट आने वाला है जिसमें आप लोग को सारे क्वेश्चंस का आंसर मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कर दें। Thanks for watching, bye bye.